हाय एवरीवन, तो ऑनलाइन लाइव क्लासेस के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा और आपने इन लाइव क्लासेस के थ्रू काफ़ी पढ़ाई भी करी होगी डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की। लेकिन क्या आप लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस के बारे में जानते हैं? अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे ये क्या है लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस, तो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ऑनलाइन लाइव क्लासेस तो नॉर्मली लाइव क्लासेस होती है जो कोई भी you know educator अपने स्टूडियो से लेता है बेसिकली, या फिर ओबीएस सेटअप के थ्रू लेता है। लेकिन लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस वो बैचेस होते हैं या फिर वो क्लासेस होती हैं जो कोई भी एजुकेटर जब ऑफलाइन क्लास में पढ़ा रहा होता है तो उसी ऑफलाइन क्लास को आपके लिए लाइव स्ट्रीम करा जाता है। तो उन वाली क्लासेस को कहते हैं live live from classroom batches या फिर live from classroom online classes. ठीक है, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यार ये तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। हाँ, तो आज के इस वीडियो में मैं ये डिस्कस करूंगी कि जो लाइव फ्रॉम स्टूडियो क्लासेस होती हैं, यानी कि जो नॉर्मल ऑनलाइन लाइव क्लासेस होती हैं और जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं, उनमें क्या डिफरेंस होता है, उनकी क्या एडवांटेजेस होती हैं, इन दोनों में से कौन से बेटर कोर्सेज होते हैं या फिर कौन सी बेटर क्लासेस होती हैं और आपको कौन सी ज्वाइन करनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहली बात तो live from studio classes basically जैसे कि मैंने आपको बताया वो नॉर्मल लाइव क्लासेस होती हैं जो आप देखते हैं कोई भी टीचर पढ़ा रहा था, पढ़ा रहा होता है अपने डिजिटल स्टूडियो से, पैनल लगा होता है या फिर ओबीएस सेटअप के थ्रू पढ़ा रहा होता है, और उसमें टीचर और स्टूडेंट के बीच में कितना कॉन्वर्जेशन हो सकता है, जो भी हो सकता है वो कमेंट सेक्शन के थ्रू हो सकता है, या फिर अगर आप सोचे कि यार मुझे दूसरे स्टूडेंट्स से कम्युनिकेट करना है तो आप कमेंट सेक्शन के थ्रू कर सकते हैं, आप दूसरे स्टूडेंट्स को देख नहीं सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस की, तो ये बैचेस जैसे कि मैंने बताया ये बेसिकली ऑफलाइन बैचेस होते हैं। इन्हीं ऑफलाइन बैचेस को देखो, जो बच्चा ऑफलाइन ज्वाइन कर सकता है वो तो जाके ऑफलाइन पढ़ लेगा, लेकिन हर कोई ऑफलाइन ज्वाइन नहीं कर सकता, तो उसको ऑफलाइन वाला फील कैसे आएगा? तो ये जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं, ये जो ऑफलाइन क्लासेस होती हैं, उन्हीं ऑफलाइन क्लासेस को डिक्टू आपके लिए ऑनलाइन लाइव स्ट्रीमिंग करी जाती है और वो कोर्स आपके लिए ऑनलाइन कर दिया जाता है। ठीक है, अब इसमें और उसमें अंतर क्या होता है? देखो, जब आप लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैच में एनरोल करते हो या तो आपको you know एक ऑफलाइन वाली फीलिंग आती है। अब हर कोई तो ऑफलाइन जाके वहाँ उस सेंटर पे पढ़ नहीं सकता है, लेकिन आपको जब वो क्लासरूम, क्योंकि बेसिकली जो live live from classroom batches होते हैं उनमें जब जो कैमरा होता है वो 360 डिग्री या 180 डिग्री जब रोटेट करता है तो आप टीचर को तो देख ही पाते हो ऑब्वियसली, और आप स्टूडेंट्स को भी देख पाते हो। ठीक है, लेकिन अगर लाइव फ्रॉम स्टूडियो क्लासेस में करें तो आप खाली टीचर को देख पा रहे हो, वहां स्टूडेंट है ही नहीं, तो आप स्टूडेंट को देख कैसे पाओगे? तो वो काफ़ी you know कभी कभी मोनोटोनस और you know वो एक आइसोलेशन वाली चीज़ हो जाती है कि मैं अकेले पढ़ रहा हूँ। लेकिन लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस में जब कैमरा रोटेट करता है तो आप स्टूडेंट्स को भी देख पाते हो, तो आपको, हालांकि आप वहाँ नहीं बैठे हो ऑफलाइन उस सेंटर में, लेकिन आप ऑनलाइन उस कोर्स के थ्रू आप वो जो ऑफलाइन वाली एक फीलिंग है वो आपको आती है और आपको you know motivate आप होते हो दूसरे स्टूडेंट्स को भी देख के, आपको भी लगता है कि नहीं यार मैं भी इसी क्लास का एक पार्ट हूँ। तो ये एक लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस का एक एडवांटेज है जो कि आपको लाइव फ्रॉम स्टूडियो क्लासेस अगर आप लेंगे तो वो आपको नहीं मिलता है। दूसरी बात अगर हम करें तो देखो आ, हर टीचर मैं मानती हूँ कि बहुत रिस्पॉन्सिबल होता है और बिना you know किसी रीज़न के मैं मानती हूँ कि कोई भी क्लास डिले नहीं करता है। लेकिन अगर आप जो नॉर्मल ऑनलाइन लाइव क्लासेस होती हैं इसमें खाली टीचर पढ़ा रहा होता है ओबीएस पे या डिजिटल सेटअप पे, और तो उसके आगे कोई बच्चे नहीं हैं, कुछ नहीं है, खाली वो अकेले अपने स्टूडियो में अकेले पढ़ा रहे हैं। उसमें कई बार ऐसा होता है कि टीचर्स जो है वो आ, क्लासेस को पोस्टपोन कर देते हैं, कभी कभी क्लासेस you know delay हो जाती है, बहुत बार क्लासेस पोस्टपोन हो जाती है और बहुत रैंडमली ये चीज़ होती है, ठीक है। तो ये, ये चीज़ होने से क्या होता है कि एक डिसिप्लिन मैनर में एक तैयारी नहीं हो पाती, क्योंकि टीचर के सामने कोई बच्चे नहीं बैठे हैं, ऑनलाइन बच्चे हैं, ठीक है, क्लास कैंसिल कर दी, पोस्टपोन कर दी। लेकिन अगर आप ये बात करें कि जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं उनमें इतनी आसानी से जो क्लासेस है वो डिले या फिर पोस्टपोन या फिर कैंसिल नहीं की जा सकती है, क्योंकि आपके लिए तो वो ऑनलाइन चल रहा है, लेकिन जो बच्चे आ गए हैं, अब मान लीजिए कि कोई बच्चे आ गए हैं, बैठे हुए हैं, तो उस क्लास को कैंसिल नहीं किया जा सकता इतनी आसानी से। अनटिल एंड अनलेस कोई बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो या फिर उस क्लास को पोस्टपोन नहीं किया जा सकता। मान लो कि सौ बच्चे आके बैठे हुए हैं टीचर के सामने, ठीक है, वो क्लास ऑफलाइन है और वही क्लास ऑनलाइन भी जानी है, तो कैसे इतनी आसानी से उस क्लास को you know delay करा जाएगा या पोस्टपोन करा जाएगा, बच्चे वहाँ ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो ये एक चीज़ जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेज हैं, ये एक चीज़ काफ़ी अच्छी होती है कि जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेज हैं उनमें इतनी आसानी से क्लासेस को डिले या फिर पोस्टपोन या फिर कैंसिल नहीं किया जा सकता है। तो अगर आप live from classroom batches join करते हो तो ये भी एक एडवांटेज रहता है कि एक डिसिप्लिन्ड मैनर में आपकी जो क्लासेस होती हैं वो होती हैं। तीसरी बात अगर हम कंसिस्टेंसी की करें तो आप लोग को पता है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन में ये मायने नहीं रखता कि आप एक दिन में दस घंटे पढ़ते हो, वो मायने नहीं रखता। ये मायने रखता है कि अगर आप भले पाँच घंटे भी पढ़ रहे हो एक दिन में तो कितना कंसिस्टेंटली उसको पढ़ रहे हो, कितने दिनों तक आप पाँच घंटे पढ़ रहे हो, ठीक है। तो अगर आप लाइव फ्रॉम स्टूडियो क्लासेस की बात करेंगे या फिर नॉर्मल ऑनलाइन लाइव क्लासेस की बात करेंगे तो आ, क्या होता है ना कि उनमें ऐसा होता है कि लाइव क्लासेस होती है लेकिन उनके तुरंत बाद आपको रिकॉर्डिंग मिल जाती है, तो उनमें ये ऑप्शन रहता है कि नहीं यार चलो हमने लाइव क्लास अगर हमने छोड़ भी दी, चलो कोई बात नहीं, हम घूम रहे हैं इधर उधर, कोई बात नहीं, बाद में रिकॉर्डेड क्लास देख लेंगे, क्योंकि वो आपको तुरंत अवेलेबल करवाई जाती है। लेकिन जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं उनमें एक कंसिस्टेंसी का फैक्टर इसलिए आ जाता है क्योंकि you know उनकी जो रिकॉर्डिंग होती है वो आपको तुरंत अवेलेबल नहीं होती है, और इसलिए भी नहीं होती है कि भैया जब क्लास हो रही है, ऑफलाइन भी हो रही है, ऑनलाइन भी हो रही है, तो आप you know एक डिसिप्लिन मैनर में एक कंसिस्टेंटली अपनी क्लास कीजिए। तो जब आपको वो रिकॉर्डेड क्लास जो है काफ़ी समय के बाद मिलेगी, एक हफ्ते के बाद मिलेगी, डेढ़ हफ्ते के बाद मिलेगी, तो आपको वो चीज़ का गिल्ट होगा अगर आप क्लास छोड़ेंगे कि अरे यार मेरी कंसिस्टेंसी रह गई। तो ये ये रीज़न होता है कि जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं उनमें कंसिस्टेंटली you know बच्चे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन वो पढ़ने आते ही है, क्योंकि उनको पता है क्लास छूट गई भैया तो छूट ही गई। तो कंसिस्टेंसी की नज़र से भी अगर हम देखें तो जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं वो ज़्यादा बेटर है। ठीक है, चौथी बात अगर हम ये करें तो देखो जो ऑनलाइन लाइव क्लासेस होती है नॉर्मल या फिर जो स्टूडियो क्लासेस होती है, उसमें क्या होता है ना कि नो डाउट आपको पढ़ाने के बाद आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाती है, वो पीडीएफ एज इट इज़ बनाई जाती है, कंप्यूटराइज होती है। ठीक है, वो भी अच्छी बात है। लेकिन आप सबको एक चीज़ ये पता होगी और स्कूल से ही या ये एक बहुत नोन फैक्ट है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि जब आप कोई नोट्स अपने हाथ से लिखते हो ना, अपने हाथ से बनाते हो नोट्स, तो वो नोट्स आपको ज़्यादा समझ में आते हैं, वो आपको ज़्यादा आसानी से आप उनको याद कर पाते हो, समझ पाते हो। तो ये एक चीज़ जो है वो ऑनलाइन लाइव क्लासेस में जो नॉर्मल स्टूडियो क्लासेस होती है उनमें काफ़ी कम होती है। लेकिन यही अगर हम बात करें लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस की, तो टीचर खड़े होके you know dictate करता है कि ये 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 ऐसे ऐसे, वो आपके नोट्स बनवाता है और आप उन नोट्स को अपनी हैंड राइटिंग में लिखते हो, चाहे वो ऑफलाइन वाले बच्चे हो चाहे वो ऑनलाइन वाले बच्चे हो। ठीक है, तो ये एक चीज़ काफ़ी एक अच्छी रहती है कि आप अपने नोट्स बना पाते हो, अपने आप से समझ पाते हो, वो नोट्स आपको बाद में याद करने के लिए ईजी रहेगा। तो इस तरीके से जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस होते हैं वो लाइव फ्रॉम स्टूडियो बैचेस से या फिर लाइव फ्रॉम स्टूडियो क्लासेस से इस तरीके से वो बेहतर होते हैं। और मेरे हिसाब से आपको अगर अवेलेबल है तो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस को ज्वाइन करना चाहिए। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने आपको ये तो बता दिया कि लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस क्यों अच्छे और आपको क्यों ज्वाइन करने चाहिए, लेकिन मैंने ये तो बताया ही नहीं कि ऐसे कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं आखिर जो लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैचेस आपको अवेलेबल करवा रहे हैं। तो देखो ऑनेस्टली अगर हम बात करें तो इतने ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूट है नहीं, ठीक है, मेरी नज़र में तो बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूट ऐसे हैं नहीं जो इस तरीके के बैचेस प्रोवाइड करवा रहे हैं। लेकिन अगर हम UPPCS की बात करें या फिर you know north India की बात करें तो एक नाम काफ़ी फेमस है, वो है उत्कर्ष क्लासेस का। तो उत्कर्ष क्लासेस की जो prayagraj सेंटर है वहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से UPPCS की जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए live from classroom batch start हो रहा है। यानी कि ये बैच जो है ये ऑफलाइन भी स्टार्ट हो रहा है और ये ऑनलाइन भी स्टार्ट हो रहा है, जिसको हम कहेंगे लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैच। इस बैच के बारे में अगर हम डिटेल में बात करें तो देखिए ये एक प्री कम मेंस बैच है, यानी कि यहाँ पर आपकी प्री की और मेंस की प्रिपरेशन करवाई जाएगी। ये एक फाउंडेशन बैच है, यानी कि यहाँ पर आपको पूरा बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक तैयार किया जाएगा। यहाँ पर आपके जीएस की जितनी प्रिपरेशन है सब्जेक्ट्स की वो करवाई जाएगी। इसके अलावा सीसैट की आपकी प्रिपरेशन करवाई जाएगी विद प्रैक्टिस सेशन। इसके अलावा यहाँ पर आपके लिए dedicated answer writing practice sessions होंगे। यहाँ पर आपको monthly current affairs magazine provide कराई जाएगी और आपके लिए इंटरव्यू गाइडेंस सेशन होंगे। यहाँ पर आपके लिए डेडिकेटेड मेंटोर्स होंगे जो आपको you know throughout your journey, throughout your you know classes आपको गाइड करेंगे कि आपको कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। स्टडी प्लानर आपके लिए होगा जिसके थ्रू आपको you know आप अपना प्लान बना सकते हैं। आपको प्लान दिया जाएगा कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, क्या आपका अप्रोच अप्रोच होना चाहिए, आपको कितने किस सब्जेक्ट को कितने घंटे देना है एटसेट्रा। इसके अलावा यहाँ पर आपको टेस्ट भी मिलेंगे जिसमें आपके लिए you know weekly test, monthly test, जिसमें कि ऑब्जेक्टिव टेस्ट और सब्जेक्टिव टेस्ट भी इंक्लूडेड होंगे।
इसके अलावा यहाँ पर आपके लिए स्पेशल सेशंस कंडक्ट करवाए जाएंगे आपकी एसे राइटिंग के लिए, which is a very important part, और आपके लिए, अ, you know जितनी भी बुक्स है वो भी आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगी। तो ऑल इन ऑल ये काफ़ी अच्छा बैच है उन लोगों के लिए जो UPPCS की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक, जैसे कि मैंने बताया कि लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैच है, तो आपको you know इस बैच में, अ, भले आप ऑनलाइन पढ़ेंगे लेकिन ऑफलाइन, अ, वाली फीलिंग आएगी। तो अगर आप लोग चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पूरे लिंक दे दिए हैं, डिटेल दे दी है। अगर आप लोग अपनी UPPCS की प्रिपरेशन कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो you can definitely check out this batch. So I will meet you in my next video. Till then bye, take care.